हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Mita Bishnoi. ये इंग्लिश Ivy का प्लांट है और ये एक हैंगिंग बास्केट है इंग्लिश Ivy की। ये एक ट्रेलिंग vine है जो थोड़ा कूलर टेम्परेचर्स में बहुत अच्छे से ग्रो करता है। दो वैरायटीज़ होती हैं इंग्लिश Ivy की जो मेरे पास है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। एक ये वेरीगेटेड वाली है जिसमें लेमन और ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन है और इसकी लीफ का शेप बहुत खूबसूरत है। देखिए नॉन वेरीगेटेड वाली, ये भी बहुत खूबसूरत लगता है प्लांट, मगर ये उससे ज़्यादा टफ है। जो भी वेरीगेटेड प्लांट्स होते हैं वो थोड़े डेलिकेट तो होते ही हैं। और ये वाला प्लांट हम लोग की कंट्री का हैबिटेट नहीं होता है। हालांकि ये हम लोग के नॉर्दर्न प्लेन्स में और हिमालयाज़ में जहाँ थोड़ी ठंड रहती है थ्रू आउट the year, वहाँ अच्छे से होता है। वैसे ये यूरोपियन कंट्रीज़ का हैबिटेट है और वहाँ पर ये बहुत एग्रेसिव प्लांट माना जाता है। एग्रेसिव मतलब बहुत ज़्यादा ग्रो करता है कि ये इन्वेसिव हो जाता है और इसको फॉरेस्ट से और जंगलों से रिमूव करना पड़ता है क्योंकि ये पेड़ों को एकदम एनगल्फ कर लेता है, मतलब पूरे जकड़ लेता है। तो ये वाला प्लांट हम लोग की कंट्री में गर्मियों में, स्पेशली दिल्ली एनसीआर में तो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन मांगता है और ज़्यादा गर्मी होती है तो एकदम पेरिश कर जाता है। तो कूलर टेम्परेचर में इसकी लोकेशन, आज हम लोग इसकी केयर भी देखेंगे सारी। और इसको आप लगा सकते हैं Hanging Baskets में जैसे मैंने लगाया है, या कंटेनर्स में या कॉम्बिनेशन में, कई तरीके से लगा सकते हैं, मगर इसकी सॉइल वेल ड्रेनिंग ले और केयर भी आज हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे आगे। तो सॉइल ही सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। सॉइल वेल ड्रेनिंग के लिए आप ले सकते हैं हैंगिंग बास्केट को लाइट रखने के लिए थोड़ा कोकोपीट डाल सकते हैं, एक पार्ट, एक पार्ट वर्मी कंपोस्ट, एक पार्ट गार्डन सॉइल, एक पार्ट आप, अ, कंपोस्ट ले सकते हैं, काउडंग मैन्योर। इससे हल्की सॉइल बनती है। और वैसे आप जो कंटेनर्स हैं, पॉट्स हैं, अगर पॉट्स में लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप भुरभुरी और इसी टाइप की हल्की सॉइल लें ताकि ये प्लांट में पानी टिके ना। गमले में पानी डालें और एकदम से ड्रेन हो जाए, क्योंकि अगर ये पानी में रहता है तो हो सकता है ख़राब हो जाए। तो इसकी केयर में सबसे पहले हम लोग लोकेशन देखते हैं। लोकेशन इसको Winters में तो आप कहीं भी रख सकते हैं क्योंकि ये कोल्डर टेम्परेचर्स लाइक करता है, मगर गर्मियों में ज़रूर इसको शेड प्रोवाइड करें। देखते हैं हम लोग इसकी वाटरिंग कैसे करेंगे। इसकी वाटरिंग सिंपल है, टच टू ड्राई। जब तक ड्राई ना हो, जब तक टॉप लेयर इसको वाटर करने की ज़रूरत नहीं होती है।
और जब वाटरिंग करें तब आप इसको बेशक हल्का फुल्का थोड़ा सा स्प्रे कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं। अगर डर्टी होता है प्लांट तो थोड़ा फोटोसिंथेसिस में भी इफेक्ट होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं इसकी फर्टिलाइज़ कैसे करते हैं इसको। फर्टिलाइज़ करना हर प्लांट के लिए इम्पोर्टेंट होता है, मगर कई बार हम लोग ओवर इंथुजियास्टिक हो जाते हैं फर्टिलाइज़ करने के लिए। तो ये बहुत छोटे कंटेनर्स होते हैं, अगर आप इसको साल में तीन चार बार भी फर्टिलाइज़ कर देते हो ये इनफ होता है। ये बहुत हाई फीडर प्लांट नहीं होता। इनफैक्ट ये वाला प्लांट बिना फर्टिलाइज़र के भी मैं ग्रो कर चुकी हूँ, स्पेशली नॉन वेरीगेटेड वाला। वो बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा था, वो छिपा रह गया था एक जगह और जब मैंने अक्टूबर में फर्टिलाइज़ किया तो रह ही गया था। इसके लिए नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र अच्छा रहता है, जैसे वर्मी कंपोस्ट हुआ, काउडंग मैन्योर हुआ। अगर आपका बहुत डेंस कंटेनर है, ट्रेलिंग vine बहुत डेंस हो गई है, तब आप इसको लिक्विड फॉर्म में दे सकते हैं ताकि इजीली सॉइल में रीच कर जाए और प्लांट को रूट के थ्रू इजीली मिल जाए। अब नेक्स्ट देखते हैं इसको हम लोग प्रोपोगेट कैसे करेंगे। इसका प्रोपोगेशन भी बहुत सिंपल है। ये कटिंग से इजीली ग्रो करता है ये प्लांट। तो आप इसकी छोटी सी टहनी लेके लगा दें और ये आपके गार्डन में कई जगह मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये मैं मल्टीप्लाई करती भी हूँ। जैसे इतनी टहनी ले लें आप, छोटी सी टहनी, और फिर इसको कंटेनर में लगा के वेल ड्रेनिंग सॉइल में, मैं तो कई बार खाली सैंड में भी लगा देती हूँ। जब रूट्स थ्रो करता है तो इसको ट्रांसप्लांट कर देती हूँ बेटर सॉइल में। ये सिंपल टिप्स हैं, आप ये फॉलो करेंगे तो आपका भी ये ट्रेलिंग vine प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करेगा और आप इजीली इसको मल्टीप्लाई भी कर पाएंगे। Thanks for watching.